तक दिन तकर दिन दूम वेलकम तो थर्ड एपिसोड ओफ बच्चों की खबत मैं हूँ टिकी और मैं हूँ निकी अच्छा बताओ निकी ऐसा कौन सा जानवर है जिसकी बॉडी नहीं होती और नोज यानि नाक भी नहीं होती बॉडी नहीं होती और नोज भी नहीं होती नोबडी नोज और इसी के साथ हमारे आज के कॉलर तयार है तो चलो उनसे बात करते हैं हेलो देयर आप कौन बूल रहे हैं? मेरा लाव अरजुन हेलो अरजुन वेलकम टु टिकी निकी शो अरजुन अप कितने साल के हो? रची साइका हो हम् जितनी होती है गिटार मेतार उतनी एज है अरजुन की अच्छा अरजुन तुम्हारा क्या सवाल है? ये पाइजिस क्या होता है? हम् बहुत बढ़िया अर्र अर्र हाहा टिकी क्यों ना हम पाइडे के शिप पर जाकर ही पाइडे के बारे में जाने? हाँ अच्छा आइडिया है फिर तो बहुत मज़ा आएगा तो चलो चलते हैं आज हमें पाइडे के शिप पर मुझे तो बहुत डर लग रहा है अरे डरने की क्या बात है? अभी तो हमें अच्छी तरह से पता भी नहीं है की पाइडे होता क्या है? ओ हाँ फिर ठीक है पाइरेट होता है समुद्री लुटेरा होता है समुद्री लुटेरा और वो जगे जगे जाकर डालता है डेरा पाइरेट की लंबी मूच और दाड़ी भी होती है जिसमें दून बड़ी इत्तिसारी भी होती है पाइरेट एक बहुत बड़ी डोपी भी बहनता है और उसके साथ एक आँख पर आई बैच लगा कर रखता है गाल पे होता है इसके एक मस्सा और हाथ पे होता है इसके एक हुख निकी चलो मिस्टर पाइरेट से कुछ सवाल पूछते है हाई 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 मिस्टर पाइरेट आप कहा जा रहे हैं अच्छा आप क्या खाते हैं एक सवाल का सही जवाब नहीं दिया चलो मिस्टर पाइरेट से दो सवाल और पूछते हैं और मुझे पता है कि वो इन दो सवालों का बिलकुल सही जवाब देंगे मिस्टर पाइरेट लेटर क्यों के बार कौन सा लेटर आता है बिलकुल सही और लेटर एस से पहले कौन सा लेटर आता है ये भी बिलकुल सही अच्छा मिस्टर पाइरेट हमारा स्टूडियो जाने का टाइम हो गया है आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा मिस्टर पाइरेट से मिलकर बहुत मजाया हाँ, उनके शिप पर बैटके समुदर की सेर करने पर भी अच्छा, पताओ टिकी, पाइरेट का फेवरेट म्यूजिकल इंस्ट्रिमेंट कौन सा है? सितार अच्छा, और पाइरेट का फेवरेट फ्रूट कौन सा होता है? अनार और आज का शो हम इसी के साथ खतम करते हैं अगले वीक फिर से मिलेंगे बाई बाई